दोस्तों, स्वागत है आपका आज की हमारी इस वीडियो में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम उन सभी एयर डिफेंस सिस्टम्स के बारे में बात करेंगे जो कि भारत को अगले कुछ सालों में मिलने वाले हैं, जो कि हमारे देश के फ्यूचर के एयर डिफेंस सिस्टम हैं। इनमें बहुत सारे एयर डिफेंस सिस्टम भारत ने खुद बनाए हैं और इनमें से बहुत कम ऐसे सिस्टम हैं जो कि हम विदेश से खरीद रहे हैं। तो चलिए इन सभी के बारे में जानते हैं और ये भी जानते हैं कि ये कैसे हमारे देश के एयर डिफेंस अम्ब्रेला को मजबूत करने वाले हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं S four hundred missile defence system के बारे में। S-400 रशिया द्वारा बनाया जाने वाला एक एयर डिफेंस सिस्टम है जो कि अभी तक का सबसे ज़्यादा एडवांस्ड एयर डिफेंस सिस्टम समझा जाता है। इस सिस्टम में चार मिसाइल्स का इस्तेमाल होता है। इसमें जो सबसे ज़्यादा लंबी दूरी वाली मिसाइल है वो 40 एन सिक्स ई मिसाइल है, जिसकी रेंज 400 किलोमीटर की है। और इसमें दूसरी मिसाइल है 48 एन सिक्स मिसाइल जो कि 250 किलोमीटर दूर से ही टारगेट को इंटरसेप्ट कर सकती है। और एक मिसाइल है nine M nine six E two missile जो कि 120 किलोमीटर दूर से टारगेट्स को इंटरसेप्ट कर सकती है। और इसके साथ ही इसमें एक मिसाइल है N M N six E missile जो कि 40 किलोमीटर दूर से ही टारगेट्स को इंटरसेप्ट कर सकती है। इस मिसाइल डिफेंस सिस्टम के बारे में सबसे ज़्यादा खास बात यह है कि इसके बारे में रशिया दावा करता है कि ये स्टेल्थ एयरक्राफ्ट को भी इंटरसेप्ट कर सकता है। इस मिसाइल डिफेंस सिस्टम के बारे में ऐसी जानकारी है कि क्योंकि हमारे देश ने रशिया को रिक्वेस्ट किया है तो रशिया इसकी डिलीवरीज हमें बहुत जल्द करने वाला है, लेकिन इसके बारे में अभी कोई भी स्पेसिफिक डेट नहीं दी गई है। ऐसा हो सकता है कि अगले साल 2021 में इसकी डिलीवरीज भारत को शुरू हो जाए। इसके साथ ही हमारे देश की quick reaction surface to air missile defence system भी भारत की आर्म्ड फोर्सेस को जल्दी मिलने वाला है। ये quick reaction surface to air missile defence system DRDO द्वारा बनाया गया है, जो कि उन्होंने भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड और भारत डायनामिक्स लिमिटेड के साथ मिलकर बनाया है। ये एक all weather all terrain surface to air missile defence system है, जो कि इलेक्ट्रॉनिक काउंटरमेजर्स के साथ भी इक्विप्ड है। इस मिसाइल डिफेंस सिस्टम की रेंज 25 से 30 किलोमीटर की है। इस मिसाइल को एक ट्रक के ऊपर माउंट किया जा सकता है और एक कैनिस्टर में स्टोर किया जा सकता है। इस मिसाइल में mid course inertial navigation system की कैपेबिलिटी भी है, जिसमें एक टू वे डाटा लिंक का इस्तेमाल किया जाता है और इसमें डीआरडीओ द्वारा डेवलप किया जाने वाला एक टर्मिनल एक्टिव सीकर भी लगाया गया है। इस सिस्टम में ऐसी कैपेबिलिटी है कि ये मूव करते हुए भी टारगेट को सर्च कर सकता है और ट्रैक कर सकता है। इसके साथ ही इस मिसाइल डिफेंस सिस्टम की खास बात यह है कि इसका रिएक्शन टाइम भी बहुत कम है, यानी कि ये बहुत कम समय में किसी भी टारगेट को इंटरसेप्ट कर सकता है।
इसके साथ ही भारत को vertically launched short range air defence system भी मिलने वाला है। ये मिसाइल डिफेंस सिस्टम अस्त्र मिसाइल के ऊपर बेस्ड है। अस्त्र मिसाइल के बारे में आप जानते हैं कि अस्त्र मिसाइल हमारी इंडियन air force को मिली एक एयर टू एयर मिसाइल है, जिसकी रेंज 110 किलोमीटर के करीब है। ये अस्त्र मिसाइल के ऊपर बेस्ड एक सिस्टम है। इसके दो वेरिएंट बनाए जाएंगे। इसका एक वेरिएंट Indian air force के लिए होगा और एक वेरिएंट Indian navy के लिए होगा। एयरफोर्स को एक high mobility truck mounted canister based vertical launched surface to air missile defence system मिलेगा और वहीं नेवी को एक canister based vertically launched system मिलेगा जो कि फ्रंट लाइन वॉरशिप्स में लगाया जाएगा। हमारी नेवी की फ्रंट लाइन वॉरशिप्स में eight heavily modified quick reaction surface to air missile systems लगाए जाएंगे जो कि सुपरसोनिक प्रोजेक्टाइल्स को भी एंगेज कर सकेंगे। इस मिसाइल डिफेंस सिस्टम की सबसे खास बात यह है कि ये सुपरसोनिक टारगेट्स को भी इंटरसेप्ट करने की क्षमता रखता है। इस मिसाइल डिफेंस सिस्टम में जो कैनिस्टर्स का इस्तेमाल किया जाएगा वो ऐसे डिज़ाइन किए गए हैं कि ये मिसाइल्स को हॉट मोड में भी लॉन्च कर सकेंगे, यानी कि मिसाइल्स की इग्निशन कैनिस्टर के अंदर ही शुरू हो जाएगी, जिसके साथ ये मिसाइल बहुत कम समय में लॉन्च की जा सकेगी। और इसके साथ ही अगर मल्टीपल इनकमिंग प्रोजेक्टाइल्स को हिट करना हो तो इन मिसाइल्स को एक के बाद एक जल्दी जल्दी लॉन्च किया जा सकेगा, जिससे इस मिसाइल सिस्टम की इफेक्टिवनेस बहुत ज़्यादा हो जाती है। ऐसी जानकारी है कि अस्त्र मार्क वन कॉन्फ़िगरेशन में ये मिसाइल डिफेंस सिस्टम 40 से 50 किलोमीटर दूर से ही टारगेट्स को इंटरसेप्ट कर सकेगा और ये क्रूज मिसाइल्स को तो इंटरसेप्ट करेगा ही, बल्कि इसके साथ ही एयरक्राफ्ट्स, यूएवीज और दूसरे म्यूनिशंस को भी इंटरसेप्ट कर सकेगा। एक बार हमारी अस्त्र मार्क टू मिसाइल के डेवलप हो जाने के बाद इस मिसाइल डिफेंस सिस्टम की रेंज और ज़्यादा बढ़ा दी जाएगी, क्योंकि नई अस्त्र मार्क टू मिसाइल के इस्तेमाल से इस मिसाइल डिफेंस सिस्टम की रेंज 80 किलोमीटर के करीब हो जाएगी। इसके साथ ही भारत को बहुत जल्द Xr sam सिस्टम मिलने वाला है। Xr sam सिस्टम भारत का S four hundred missile defence system माना जाता है। Xr sam सिस्टम के बारे में ऐसा कहा जाता है कि ये भारत का खुद डेवलप किया गया एक next generation long range air defence system है, जो कि S four hundred missile defence system के साथ कंपेरेबल है। इस मिसाइल डिफेंस सिस्टम के बारे में ऐसा दावा है कि इसकी मैक्सिमम रेंज 350 किलोमीटर के करीब होने वाली है। ऐसी कंफर्मेशन मिली है कि भारत एक very long range surface to air missile defence system के ऊपर काम कर रहा है, जिसकी पहले तो रिपोर्टेड रेंज 250 किलोमीटर की थी, लेकिन बाद में ऐसी जानकारी दी गई है कि इसकी मैक्सिमम रेंज 350 किलोमीटर के करीब होने वाली है। इस मिसाइल डिफेंस सिस्टम में जिन मिसाइल्स का इस्तेमाल किया जाएगा वो ड्यूल पल्स रॉकेट मोटर का इस्तेमाल करेंगी, जिससे इस मिसाइल को ज़्यादा लंबी दूरी की रेंज मिलेगी। इस मिसाइल डिफेंस सिस्टम के बारे में ऐसी जानकारी है कि ये 350 किलोमीटर की रेंज के ऊपर बड़े टारगेट्स जैसे कि बॉम्बर्स, एवॉक्स और मिड एयर रिफ्यूलर्स को टारगेट कर सकेगा और उसके साथ ही ये फाइटर एयरक्राफ्ट जितने बड़े टारगेट्स को 250 किलोमीटर दूर से ही इंटरसेप्ट कर सकेगा। ये एक canister based transportable truck based launcher system होगा, जिसे कि कहीं भी ट्रांसपोर्ट किया जा सकेगा, जैसे कि S four hundred missile defence system को किया जा सकता है। इस मिसाइल डिफेंस सिस्टम के बारे में अगर हम बात करें तो इसके बारे में ऐसी जानकारी है कि जो इसको बनाने के लिए ज़्यादातर टेक्नोलॉजी हमें चाहिए उसमें से बहुत सारी टेक्नोलॉजीज काफ़ी हद तक डेवलप कर ली गई हैं और ऐसा हो सकता है कि अगले साल ही हमें इस मिसाइल डिफेंस सिस्टम का पहला टेस्ट देखने को मिल सकता है और 2025 तक इसको हमारी Indian air force में इंडक्ट करने का प्लान है। इसके साथ ही हमारा देश आकाश नेक्स्ट जनरेशन मिसाइल के ऊपर काम कर रहा है। ये एक next generation surface to air missile defence system है और इस मिसाइल डिफेंस सिस्टम के बारे में ऐसी जानकारी है कि ये पहले से मौजूद आकाश मिसाइल सिस्टम से कोई भी सिस्टम या कंपोनेंट बोरो नहीं करता है। इसमें रैमजेट प्रोपल्शन सिस्टम का इस्तेमाल नहीं किया जाता है, बल्कि इसमें एक ड्यूल पल्स रॉकेट मोटर का इस्तेमाल किया जाएगा, जिससे ये मिसाइल पहले मिसाइल के मुकाबले में 50 परसेंट हल्की हो जाएगी, जिससे इसकी मोबिलिटी काफ़ी बढ़ जाएगी। आकाश नेक्स्ट जनरेशन सिस्टम में एक A E S A based seeker होगा एक और एक truck based three D A E S A radar होगा, जो कि ट्रैकिंग एंड गाइडेंस के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। मोबिलिटी को इम्प्रूव करने के लिए आकाश नेक्स्ट जनरेशन में भी एक कैनिस्टर बेस्ड लॉन्च सिस्टम का इस्तेमाल किया जाएगा, जो कि एक रोड मोबाइल लॉन्चर होगा। आकाश नेक्स्ट जनरेशन की रेंज भी इम्प्रूव्ड होगी। ऐसी जानकारी है कि इसकी रेंज 50 किलोमीटर से ज़्यादा होने वाली है। इस मिसाइल डिफेंस सिस्टम के बारे में ऐसी जानकारी है कि इसकी टेस्टिंग भी 2021 में हो जाएगी, क्योंकि इसमें जो ड्यूल पल्स रॉकेट मोटर का इस्तेमाल किया जाता है उसकी टेक्नोलॉजी को हमने पहले ही डेमोन्स्ट्रेट कर लिया है और परफेक्ट भी कर लिया है, क्योंकि हमारी रुद्रा मिसाइल में भी इसी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाता है। इसके साथ ही भारत की anti ballistic missile defence shield भी अभी तैयार है। भारत का anti ballistic missile defence programme हमारे देश का एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रोग्राम है। इस प्रोग्राम में हमारे देश को ऐसी शील्ड्स मिलने वाली हैं जिसके इस्तेमाल से हम दुश्मन द्वारा चलाई गई बैलिस्टिक मिसाइल्स को भी इंटरसेप्ट कर सकेंगे। इस सिस्टम को हमारे देश के ज़रूरी शहरों और ज़रूरी इंस्टॉलेशंस को प्रोटेक्ट करने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। ये एक डबल टायर डिफेंस सिस्टम है जिसमें दो लैंड और सी बेस्ड इंटरसेप्टर मिसाइल्स का इस्तेमाल किया जाएगा, जिसमें पृथ्वी एयर डिफेंस मिसाइल है जो कि हाई एल्टीट्यूड इंटरसेप्शन के लिए इस्तेमाल की जाएगी और एक एडवांस्ड एयर डिफेंस मिसाइल है जो कि लोअर एल्टीट्यूड इंटरसेप्शन के लिए इस्तेमाल की जाएगी। जब ये सिस्टम पूरी तरह डेवलप हो जाएगा तो ये 5000 किलोमीटर दूर से लॉन्च की गई किसी भी बैलिस्टिक मिसाइल को इंटरसेप्ट करने के केबल होगा। इस सिस्टम में early warning and tracking radars का एक ओवरलैपिंग नेटवर्क होगा और इसके साथ ही कमांड एंड कंट्रोल पोस्ट का भी एक बहुत बड़ा नेटवर्क होगा। ऐसी जानकारी है कि इस मिसाइल डिफेंस सिस्टम प्रोग्राम का पहला फेज अभी कंप्लीट है और ये अभी हमारे देश के नेशनल कैपिटल के ऊपर इंस्टॉल करने के लिए भी तैयार है। क्या ये सिस्टम अभी इंस्टॉल हो गया है या नहीं, इसके बारे में जानकारी अवेलेबल नहीं है। इस मिसाइल डिफेंस प्रोग्राम के दो फेज हैं। इसके दूसरे फेज में ऐसी मिसाइल्स डेवलप की जाएंगी जो कि 5000 किलोमीटर दूर से लॉन्च की गई बैलिस्टिक मिसाइल्स को भी इंटरसेप्ट कर सकेंगी। ये नई मिसाइल अमेरिका के terminal high altitude area defence third missile defence system जैसे ही काम करेंगी। ये मिसाइल्स हाइपरसोनिक स्पीड्स के ऊपर ट्रैवल करेंगी और इनको ऐसे रडार्स की जरूरत होगी जो कि 1500 किलोमीटर दूर से ही किसी भी टारगेट को सक्सेसफुली इंटरसेप्ट कर सकें।
इसके सेकंड फ़ेज़ के इंस्टॉल होने के बाद भारत को एक बहुत ज़्यादा पावरफुल मिसाइल डिफेंस शील्ड मिलेगी, जो कि भारत को प्रोटेक्ट करने के लिए फुली केपेबल होगी। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप इसको जरूर लाइक और शेयर करें। Thanks for watching this video. जय हिंद, जय भारत।